जय मात अदे दोस्तो वक्त धंतेरिस को क्या खरीद हैं कि हैं नहीं खरीडना चाहिए भूल कर भी ना खरीद साथ ही घर में धन धानी की कमी नहीं होती है धन्तेरज के दिन ने बरतन आवुसर भगवान की मुर्फियां खरिदेना वेहद सुम माना जाता है साथ ही ऐसी भी कुछ वस्तों है जिसे कदाप नहीं खरिदनी चाहिए टो आयों जानते हैं डनतेरज स्कामिक दितरज की खरिदना चाहिए और क्या नहीं खरिदना चाहिए सबसे पहले डनतेरज पर क्या खरिदना चाहिए जान लेते हैं खरिदेए यंदंव चीज जो होगी धन की वर्षा दन तेरस के दिन बरतन दीपक जाड़ों कुवेर एंत्र और महा लच्मी एंत्र नमक जैसी बस्तों की खरीद्दारी भेहत सुब माना गया है इन बस्तों के साथ बगवान धन्वंत्र देविमा लच्मी एंत्र देवत्ता की पूजा करने से घर धन्धान से भरा रहता है और परिवार में सुख समर्द्दी आती है असत्रों के अनुशा दन्टेरेश की दिन भगवान धन्वंत्र अपने हाथों में अमरत का कलस लेकर प्रकट हुए थे इस दिन बरतों को खरीदना बेहर सुब माना जाता है इस बरतों को खरीदने से घर में सुख समर्द्दी आती है अता आप भी इस दिन अपनी चमता के अन्शाय मिट्टी पीतलता में चान्दिस होने के बरतन जरूर खरीदें गड़ें से लच्छमी की प्रित्माएं खरीद सकते हैं धन्तेरज के दिन देवी देवताओं की मूर्थियां और तस्विरों खरीदेना काफी सुम माना जाता है धन्तेरज के दिन दो दिन बाद दीवाली परभगवान गड़ें समाता लच्छमी की पूजा होती है लिए पुजा के लिए इन मूर्थियों के खरीदाई दंतेरज के दिन ही कर लेनी चाहिए कुबेरेlandra और माहल अच्छमी अच्छमी अच्छ महन अच्छमी एंद्र को खुल सकते हैं दीवाली के दिने नेंद्रों को पिदी विधान से पूजा करके पीले रंगमेबान का घर की तुजोरी में एक दिने से भगवान को वेर और माल अच्छमी जीवेहत प्रशन होती है दीवाली प्रकास का तिवारा इस दिन दियों यानि द हैं दीपक जलाकर हुगान से राम का स्वागत किया जाता है साथ इधंतेयरश का फरव इसलिए भीकास है कि यहां एक मात फरव जिसमें अम्राज्देवता की पूजा होती हो घर के बहार इहम दीपक प्रशलित किया जाता है अधा आप इस दिन ख्रिद्दारी इमें देव को प्रशन करने के लिए हम दीपग अवस्थ जलाएं अता इस दिन अपने अनुशार ग्याराइक किस क्यावने आएक से धिये खरीद लें हमारे धार में ग्रंत महर पूजा में सुष्था और सुष्था को प्रत्रमुक्ता दी गई है सामान रूप से भी अच्छे स्वाथ के इसकी पूजा अवस्थ करें धन तेरस पर धनिया के बीज खरीद दरना भी काफी लावकारी माना जाता दी वाली के दिन इस बीजों को पूजा मेरपित करने के बाद किसी कमले में बुश सकते हैं मानता है कि अगर इससे अवस्थ स्वस्थ पहुजा उपजता है तो इससे काफी सुफ संकेत माना जाता है नमक इस पर अपर खरीदी जाने वाली सबसे आसानी से मिलने वाले चीजों में से एक है नमक को भी खरीदने से आप घर में सुख समर्थी का आगवन होता है अगर आप आप उसर खरीदने की उजना बना रहे हैं तो धन्तेरस इसके लिए इसी कीमती बस्तों की खरीदारी के लिए काफी सुम माना जाता है आप भी अपने शंता के अनुशा इतने सोने चान्दी के आप उसर खरीद सकते हैं दीवाली की पूजा में सोने चान्दी के सिक्के रखने का फिसेस महात्ता इसलिए आप धन्तेरस परी सोने चान्दी के स सिक्के खरिद कर घर में लाज रखते हैं ने वी दीवाली की पूजा में देवता कुबेर के रूप में इस थापित किया जा सकता है इस बस्तों की खरिदारी निस्चित रूप से आपकी धंतेरस पर आपको अतेंतर मंगलकारी बनाएगी लेकिन इस दिन जो भी खरिदें उससे सच्चे मन और अपने स्वार्थ से ही खरिदें इससे भगवार प्रशन होते हैं अब आएए जानते हैं धंतेरस पर क्या नहीं खरिदना चाहिए धंतेरस के दिन भूल कर भी ना खरिदें पांच चीजे माना जाता है असुब लोहे की चीजें 13 के दिन लोय की कोई भी बस्तो नहीं खरीद नई चारे मानता है कि इससे भगवान थनी देव नाराज होते हैं जो 37 के अंसा लोय की सनी देव का कारक माना जाता साथ इतन लोया कृदने से धन कुवेरी किरपा नहीं होती है अल्मोनियम पर रहो को प्रवाब होता है, इसे दुर्भाग का प्रतीग माना जाता है अता धन्तेरस के दिन के सुभ वतिवार पर अल्मोनियम की कोई भी नई चीज खरीदने से बचना चाहिए दन्थेरेश के दिन धार-दार बसने जीaina चाकू कैंची पिन्सुई या कोई धार-दार सामान ख्रीदने से बचना चाहिए सतिने नुक्विली चीजों को ख्रीदना सुभ्नках जाता. दन्थेरस के दिन इन चीजों को ख्रीदने से घर में कंगाली आ सजाथ सकती है। दंतेरस के दिन प्लास्टिक की बनी चीजों से नहीं खरीदनी चाहिए प्लास्टिक के सामान से घर में बरकत नहीं आती है इसलिए दंतेरस के दिन प्लास्टिक का कोई भी सामान मिल्कुल नहीं खरीदना चाहिए कांच का सम्मंद राламव से होता इसलिए 13 के दिन कांच करेदने से बचना चाहिए इस दिन खांच करेदने से घर में बरकत की जगे मिश्कलें आ सकती है इसलिए 13 के दिन कांच की कोई भी चीज ना खरीदेВОhin दोस्तों और ऐसी जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें धन्रवाद दोस्तों और ऐसे में मिलेंगे अगले वीडियो में